आज हम बनाएँगे 10 से 15 लोगों के लिए खाना। तो आपके गेस्ट स्पेशल में बना सकते हैं चाइनीज़ बिरयानी, चिकन हांडी और टमाटर खट्टा और यहाँ पर यमी यमी ब्रेड और सिमई खीर और पूरी सलाद और क्रिस्पी प्रोन फ्राई और यहाँ पर पापड़। आठ आइटम बनाए हैं और तो चलिए देख लेते हैं आप, अगर आपके घर कोई गेस्ट आए, कभी भी आपका मन हो तो इस तरीके से थाली बनाकर सर्व कर सकते हैं स्पेशल डे में। तो चलिए बहुत आसान तरीके से बताऊंगी और सिखाऊंगी। अगर मेरी रेसिपीज़, मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, स्पेशल बिगनर्स के पास शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर चावल ले ली हूँ दो के जी और बिरयानी का राइस मतलब लॉन्ग राइस, इसको दो से तीन बार अच्छे से धो लीजिएगा और इसको भिगो कर रख दीजिएगा। यहाँ पर हम बड़ा चूल्हा जला रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक देग रख दिए हैं और उसमें पानी रख दिए हैं, आधा देग, और ढक कर इसको बॉईल होने देते हैं। फिर यहाँ पर चिकन हांडी बनाने के लिए हमें टमाटर और प्याज, लहसुन और मिर्च ज़रूरत होगी, मैं आगे बताऊंगी। यहाँ पर गरम मसाले में धनिया, जीरा, लौंग, सौंफ, मिर्ची, जायफल और इलायची, काली मिर्ची, बड़ा इलायची, दालचीनी, जायत्री हमें ले लेना है। सबसे पहले यहाँ पर हांडी ले लेना है, क्योंकि चिकन हांडी बनाएंगे तो हांडी लेना ज़रूरी है। तो इसके लिए ये सभी गरम मसाले को डाल देना है, एक मिनट रोस्ट कर लेना है। ये देख सकते हैं, बस गैस ऑफ कर लेना है। ग्राइंडर के जार में हमें इसको निकाल लेना है और ठंडा करके इसको पीस लेना है। ये देख सकते हैं हमारा सीक्रेट मसाला बनकर तैयार है। हम इसको साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर पानी बॉईल हो चुका है। हम चावल जो भिगोकर धोकर भिगोकर रखे थे उसको ऐड कर देते हैं। और यहाँ पर दो केजी चावल के लिए छः चम्मच नमक लिए हैं। एक केजी के लिए तीन चम्मच, दो केजी के लिए छः चम्मच। और एक चम्मच तेल डाले हैं और थोड़ा सा केवड़ा पत्ता डाल दिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पर तेज पत्ता यूज़ कर सकते हैं। इसको मिक्स करके ढक कर रख देते हैं। यहाँ पर प्याज कट कर लिए हैं, चॉपर ले लिए हैं। प्याज और हरी मिर्ची को चॉप्ड कर लेंगे ताकि ये घुलने में आसानी हो। थोड़ा छोटा छोटा चॉप कर लीजिएगा। ये चिकन है, मटन होता तो ज़्यादा देर पकता, चिकन कम देर पकेगा, इसलिए यहाँ पर चावल देख सकते हैं बॉईल हो चुका है। 95% हमें पका लेना है।
बस फाइव परसेंट रहेगा दम में। और इस तरीके से छान लेना है, क्योंकि इतना बड़ा देग और पानी हम नहीं उठा सकते, इसलिए मतलब सस्पान से हम छान लिए। यहाँ पर टमाटर प्याज चॉप्ड कर लिए हैं। यहाँ पर ढाई के जी चिकन लिए हैं, धोकर साफ़ करके ले लिए हैं। हांडी गरम करते हैं और इस पर एक कप सरसों तेल गरम करना है। फिर इस पर तेज़पत्ता दो डाल देना है और चॉप्ड किया हुआ प्याज सभी को ऐड कर देना है और उसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पर टमाटर भी पेस्ट करके रखे हूँ मतलब चॉप करके उसको भी मिक्स कर लेना है। सभी चिकन को धुला हुआ, साफ़ किया हुआ चिकन सभी को ऐड कर देना है ढाई के जी यानी दो के जी पाँच सौ ग्राम। तो सभी चिकन को ऐड कर लेने के बाद वन टेबल स्पून काली मिर्ची पाउडर डाली हूँ, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून यहाँ पर हल्दी और थ्री टीस्पून यहाँ पर कश्मीरी चिल्ली पाउडर डाल रही हूँ। मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर टू टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमें हमें इतने चिकन के लिए टू टेबल स्पून काफ़ी था। और छः सिक्स टेबल स्पून यहाँ पर अदरक लहसुन पेस्ट डाली हूँ। और यहाँ पर चिकन मसाला डाल रही हूँ three teaspoon, one table spoon और हाफ। यहाँ पर जो हम मसाला पीस के रखे थे उसको डालेंगे। थ्री टेबल स्पून यहाँ पर मसाला डाल रही हूँ। सभी मसाले को डाल देने के बाद यहाँ पर कसूरी मेथी टू टेबल स्पून तक डाल देना है। दो लहसुन डाल देना है और उसको मिक्स कर लेना है चम्मच से या अपने हाथों से मिक्स करें, जैसे आपको सहूलत हो। हम यहाँ पर हाथों से थोड़ा थोड़ा मिक्स कर लिए और फिर नीचे का थोड़ा सा गर्म था इसलिए चम्मच से मिक्स कर लिए। फिर इसको ढक कर यहाँ पर आटा लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। यहाँ देख सकते हैं हम चारों तरफ आटा लगा दिए। गैस का फ्लेम हाई करके इसको पाँच मिनट तक गर्म होने देते हैं। पाँच मिनट के बाद गैस का फ्लेम यहाँ पर लो कर दिए हैं और ये देख सकते हैं होल को भी बंद कर दिए ताकि कहीं से भाप ना निकले। यहाँ पर हम ब्रेड और सिमई खीर बनाएंगे तो यहाँ पर डेढ़ लीटर मिल्क लिए हैं, एक गिलास पानी डाले हैं और दो तेज़पत्ता डाले हैं।
और यहाँ पर काजू और किशमिश डाल रहे हैं ड्राई फ्रूट्स और उसको मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पर चार से पाँच इलायची ले लेना और उसको कूट के डाल देना है। और यहाँ पर एक कप पतला सीमई ये इस तरीके से तोड़ कर डाल देना है इसके अंदर और इसको मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर ब्रेड का दो स्लाइस को इस तरीके से छोटा छोटा टुकड़ा करके दो कप डाल दी हूँ और इसको मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर चीनी यूज़ नहीं कर रही हूँ, यहाँ पर मिल्क मेड यूज़ कर रही हूँ 400 ग्राम इस सभी को ऐड कर देना है। और उसको मिक्स करके टेस्ट कर लेना है न, मतलब मीठा सही है या नहीं। यहाँ पर दो टेबल स्पून यहाँ पर हम ब्रेड क्रम्स डाल रहे हैं और उसको मिक्स कर रहे हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, न्यू रेसिपी है। तो यहाँ पर टमाटर खट्टा बनाने के लिए तेल गरम कर लेना, मिर्ची और जीरा और कड़ी पत्ता डाल देना और अदरक लहसुन पेस्ट डाल देना है। और यहाँ पर मिर्ची पाउडर, नमक, मिर्ची और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा और उसको मिक्स कर लीजिएगा। फिर टमाटर को धोकर कट करके इस तरीके से डाल देना है रफली। और यहाँ पर खजूर डाल रही हूँ, ढककर रख देती हूँ साइड में। यहाँ पर प्रोन ली हूँ, इसको मिक्स करके यहाँ पर ब्रेड क्रम्स लगा रही हूँ। इसका रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और यहाँ पर देख सकते हैं टमाटर खट्टा बनकर तैयार है, घुल चुका है। हम चीनी और नींबू का रस डालकर इसको मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर लेते हैं। यहाँ पर चाइनीज़ बिरयानी बनाने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गैस ऑन कर लेते हैं। एक देग रखते हैं, उस पर तेल गरम करते हैं। यहाँ पर छः अंडा डालूँगी, दो के जी चावल बनाई हूँ। तो इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा काली मिर्ची, थोड़ा सा डालकर इसको मिक्स कर लेते हैं। अंडे का भुर्जिया बनाकर इसको साइड में एक प्लेट में रख देते हैं। फिर से थोड़ा सा तेल डालते हैं, पनीर को फ्राई कर लेते हैं। इसको भी निकाल कर एक उसी प्लेट में ही रख देना है, काली मिर्ची और नमक डालकर, ताकि ये फीका ना लगे। तो फिर यहाँ पर 500 से 600 ग्राम यहाँ पर चिकन को छोटा-छोटा कट करके ले ली हूँ धोकर। और अदरक लहसुन का पेस्ट तीन से चार चम्मच डाल देना, नमक दो चम्मच डाल रही हूँ, अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और एक चम्मच यहाँ पर काली मिर्ची पाउडर और उसको मिक्स कर लेना। एक चम्मच सोया सॉस उसको भी डालकर मिक्स कर लेना और ढक कर दो मिनट के लिए पका लेना। ये देख सकते हैं, इसको मिक्स करके ये चेक कर सकते हैं। ये देख सकते हैं चिकन पक चुका है। बस हम इसको भी वही प्लेट में निकाल के रख देंगे।
और फिर थोड़ा सा तेल गरम कर लेना है। यहाँ पर गाजर और कैप्सिकम कट कर ली हूँ। आप अपने हिसाब से जिस तरीके से छोटा बड़ा कट कर सकते हैं। और उसको पहले गाजर को एक मिनट भून लेना, फिर कैप्सिकम डालकर उसको भी एक मिनट भून लेना और ग्रीन मटर डाल देना, उसको भी भून लेना। दो मिनट के लिए पका लेना है, फिर यहाँ पर कैबेज डाल देना है, यानी बंधा गोभी, और उसको भी थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा काली मिर्ची डालकर इसको मिक्स करके पका लेना है। ये देख सकते हैं, हम एक दो मिनट के लिए ढक कर रख दिए ताकि थोड़ा सा कुक हो जाए। फिर हम इस पर अंडा और चिकन और पनीर सभी को ऐड कर दिए और उसको मिक्स कर लिए। जो चावल बॉईल करके रखे थे उस सभी चावल को ऐड कर देना है। पहले हम हाफ़ चावल डाले और उसको मिक्स कर लिए क्योंकि सभी चावल एक साथ डालेंगे तो हम मिक्स नहीं कर पाएँगे, इसलिए हाफ़ चावल डालकर मिक्स कर लिए, फिर और हाफ़ चावल डाल दिए। यहाँ पर सोया सॉस और चिल्ली सॉस और विनेगर सब एक एक चम्मच डाल के और उसको मिक्स करके डाल दिए। सभी को इस तरीके से मिक्स कर लेना है। ढककर दो से तीन मिनट दम दे देना है। ये चाइनीज़ बिरयानी बनकर तैयार है। यहाँ पर देख सकते हैं एक घंटा हमें चिकन को गैस का फ्लेम लो करके पका लिए, फिर गैस का फ्लेम ऑफ़ करके पंद्रह मिनट ढक कर रख दिए। ये इसका भाप खुद से रिलीज़ हो चुका है। हम इसको खोल लेते हैं इस तरीके से छुरी की मदद से। ये देख सकते हैं चिकन बिल्कुल तैयार है। अब हम इस पर थोड़ा सा धनिया पत्ता डालते हैं और उसको मिक्स कर लेते हैं। देखने में जितना खूबसूरत है, खाने में भी बहुत ही लाजवाब था, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये तेज़पत्ता हम हटा देते हैं और टेस्ट कर लेते हैं नमक। ये देख सकते हैं सभी चिकन घुल चुका है, बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। हम चिकन तोड़ के दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं कुक हो चुका है। ग्रेवी भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा है। सिंपल है रेसिपी, टेस्टी है। ज़रूर से कोई गेस्ट आए या आप अपने घर पर जब मन करे तो तब बना सकते हैं। तो ढककर इसको साइड में रख देते हैं। यहाँ पर हम पूरी छान लेते हैं। बस सिंपली रोटी के आटे में थोड़ा सा हम यहाँ पर कसूरी मेथी डालकर इसको मिक्स करके पूरी बेल लिए हैं और इसको छान लेते हैं गर्मा गर्म। फिर ये प्रोन को भी फ्राई कर लेते हैं। ये बहुत टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। आज ये स्नैक्स में भी दे सकते हैं।
और यहाँ पर प्लेटिंग कर लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड के साथ जो बिगनर हैं, बैचलर हैं, उनके कोई भी काम आ सके। और एक से दो घंटे के अंदर आप इस तरीके से आठ आइटम बना सकते हैं, आठ से दस। तो फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।